नमस्कार में हुनिवेदिता शुक्ला 2019 लोक सभा चुनाव से पहले मोधी सरकार का लोक लुभावन बजट तो जारी हो गया जिसमें समाज के हर तपके का खास खयाल भी रखा गया बीजेपी के एजेंडे सबका साथ सबका विकास को ध्यान में रखते हुए मोधी सरकार के कारेकाल के आखरी बजट ने करीब करीब सभी का दिल जीत लिया इस बजट में किसान से लेकर मध्यम वर्ग हर किसी की सहूलियत देखी गई है इसलिए तो बजट के दौरान बीजेपी वाले बजट से खुश होकर टेबल पीट रहे थे और कॉंग्रेस वाले शांत बैठे बजट को सुन रहे थे जिनका ही कहना था कि सरकार से किसान नाराज है और सरकार ने तो किसानों को तुमानो छप पर फाड़ कर ही दे दिया हो जिसके बाद भी कॉंग्रेस ने बीजेपी को च्रोल करने की कोशिश की लेकिन अफसोस वो अपने खोदे गढ़े में खुद ही गिर गई उसी कहावत के मुताबिक जिसमें कहा जाता है कि जो दूसरों के लिए गढ़ा खोदता है वो खुदी एक दिन उस गढ़े में गिर जाता है कॉंग्रेस के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ दरसल मोधी सरकार ने दो हेक्टेर से कम जमीन वाले किसानों को हर साल सीधा उनके खाते में 6,000 रुपे देने का वादा किया है जो की 1 दिसंबर 2018 से ही लागू हो जाएगा और अगले महिने की 31 तारीक तक एक किष्ट किसानों के खाते में डाल भी दी जाएगी क्यूंकि तीन किष्टों में ये 6,000 रुपे की राशी किसानों के खातों में डालने का प्रावधान है सरकार के इस फैसले से करीब 12 करोड किसानों को लाभ मिलेगा और सिमान जो किसान हैं उनको एक प्रकार से उनकी आए में और तेज कती से बढ़े और एक समर्थन देने के हितू प्रदान मंत्री किसान सम्मान निदी पी-एम किसान नाम की एक एतिहासिक योजना इस सरकार में मन्जूरी की पी-एम किसान इस योजना के तहट जो वल्नरेबल किसान है जो छोटी जमीन रखते हैं दो हेक्टेर तक की जनकी जमीन है दो हेक्टेर तक की जमीन को उन सभी को सीधा उनके इंकम में सपोर्ट डाइरेक्ट इंकम सपोर्ट छे हजार रुपए प्रति वर्ष के हिसाब से देने का निर्णा सरकार में किया है छ्चेज रस्पोर्ट डाइरेक्ट इंकम सपूर्ट इंकम्स्पोर्ट सरकार की तरफ से किसानों के लिए शुरू की जाने वाली इस योजना पर कॉंग्रस ने ट्विटर के जरीए बीजेपी सरकार को घेरने की कोशिश की हलांकि कॉंग्रस के अधिकारिक ट्विटर हैंडल से जो ट्वीट किया गया है वो बिल्कुल वही है जो सरकार ने बजट के जरीए किसानों को देने के लिए कहा है लेकिन उसके बावजूद राशी को एक साल की बजाए एक महिने में दिखा कर कॉंग्रस मुद्दे को भुना कर इसे बीजेपी का जुमला बताने की कोशिश कर रही है जिस ट्वीट में लिखा गया है कि किसानों से किये गए एक भी वादे पूरे न कर पाने के बाद मोरी सरकार ने अपने एक और जुमले से उनका अपमान किया है इसी ट्वीट के साथ एक ग्राफिक भी लगाया गया है जिसके दो हिस्से है पहले हिस्से में लिखा है लाब 6,000 रुपे प्रतिवर्ष्ट दूसरे हिस्से में लिखा है वास्तविक्ता एक किसान को 500 रुपे प्रतिमाह मिलेंगे जो की सही ही है फिर भला ये बीजेपी का जुमला कैसे हो गया ये बता पाने में कॉंग्रेस नाकाम्याब है और वो भला क्यूं बीजेपी को इस मुद्दे पर घेरने की कोशिश कर रही है वहीं बीजेपी ने भी कॉंग्रेस के इस ट्वीट के जरिये उसी पर हमला कर दिया है बीजेपी आंद्रप्रदेश ने एक ट्वीट करके एक कॉंग्रेस के ट्वीट का जवाब दिया है बीजेपी ने अपने ट्वीटर हैंडल पर लिखा है ऐसा लगता है ये ग्राफिक राहूल गांधी नहीं बनाया है प्रामिस 6,000, रियालिटी 500, मैथमाटिक्स 500 x 12, 6000, पपो पाटी का IQ 0 एक दिन प्रधानमंत्री बनेंगे, अरे ये तो PM बन गए हैं PM is equal to poor in maths बीजेपी ने तो इस ट्वीट के जरिये कॉंग्रेस के ट्वीट का जवाब दे ही दिया वहीं बीजेपी के अलावा भी कई यूजर्स ने ट्वीट के जरिये कॉंग्रेस को ट्रोल कर दिया है लोग जम कर ट्वीटर पर कॉंग्रेस का मजाग बना रहे हैं और राहूल गांधी मात्र हसी के पात्र बन कर रह गए हैं तो देखा आपने किस तरह बजट में कोई लूप होल नहीं होने पर भी जब जबरदस्ती कॉंग्रेस ने बीजेपी को घेरने की कोशिश की तो उल्टा कॉंग्रेस ही अपने उस ट्वीट के जरिये जम कर ट्रोल हो गई